स्ट्रीशक्ति हर घर का गौरव, हर घर की लाज बेटियां ही तो होती हैं हमारे सर का ताज सुनने में कितना अच्छा लगता है लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो इस बात को मानते हैं क्योंकि अगर हम सब मानते होते तो ना तो हमारी बेटियां कभी देहेज की बली चड़ती और ना ही उनका कभी शोशन होता मैं दिव्यादत्ता आप सभी का इशो में स्वागत करती हूं जिसका नाम है स्ट्री शक्ति और आज हम बात करेंगे बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की बेटी बचाओ, बेटी बढ़ाओ ये एक ऐसा सत्य है जिसे हम सब को स्वीकार करना ही होगा आज हम, हमारा परिवार हमारा समाज सब कुछ बेटीों के विकास पर ही तो निर्भर है इससे पहले कि हम इस शो को आगे लेकर जाएं चलिए देखते हैं एक प्यारा सा वीडियो बेटिया तो है लुम्मा खुशिकार ये अगर है तो रोशन जहां है ये जमीन है और आसमा है है वा जो दिन से ही आदमी का बेटिया तो है लुम्मा खुशिकार प्यारा सा वीडियो इनसे इनकी सदाएं न जीनो इनसे इनकी पदाएं न जीनो हक इने भी तो है जिन्दगिन का बेटिया तो है लुम्मा खुशिकार प्यारा सा वीडियो एक बार जोरदार तालिया हो जाएं इस खुबसूरत से वीडियो के लिए लगन उसे अपने गाउं से दूर ले गई नवली कुमारी आज हर उस लड़की के लिए मिसाल बनी है जो पढ़ना चाहती है लेकिन आज उसकी आँखे नम है क्योंकि उसके पास सब कुछ है नहीं है तो सिर्फ उसके माता पिता राजस्थान के छोटे से गाउं से निकली ये शक्ति आज पूरे समाज के लिए एक उधारन एक मिसाल है जोर्दार तालियों के साथ स्वागत करते हैं हमारी आज की स्त्री शक्ति नवली कुमारी का जए स्थीशक्ति, जएस्थीशक्ति, जएस्थीशक्तिYeah कैसीं है Nawalie, आप भौत खुबसूरत लग रहे हैं ëन्यावाड ये खास राजस्थान के? राजस्थान है würd, अमारे अदिवासी ट्रावेलेियमें हमारे एसे हैं एसे पें एसे हैं एसे पेंथे? लेकिन यह जो आपने आसपास जो पहना यह खास आपके खास हमारे मतलब हमारे समझ बहुत सुन्दर है और आप एक बैज लगा कर आई है एक बैजुकेट गर्स टीम बालीका हूं मेरा नाम है नवली कुमारी ग्रासिया और मेरा जनम मेरे गाव में रिडवकला गाव है जो आपरोड सी 15 किलो मेटर दूर है और वहां मेरा जनम वा था और 26 जनवारी उन्निसो दंडे बे गंतंतर के दिवस और जब में मतलों मैं चो पापा ने और ममी ना शोचा की मतलो एक आदी बेट पड़ीगी तो अच्छा रेहंगा त्ली बहने हूश नौ बहने है और भाई भी है भाई दोगा है ग्यारां बच्चे? हां आप कितने नंबर के? में नौ नंबर की आप नौ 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 ज़हे नौ बहने हैं और तो नाम् straightforward थे नाम रखा है .ट तो नाम तो आपका बहुत कुंबसूरत है आपकी जो बड़ी अथने हैं ? तरफी जो ड़ी टुँ गवधी थे वह ने में पड़ी है वुग पांचरी की पड़ी है लेकिन बड़ी बहने निपढ़ी ? नहीं. तो जरा बताएं अपने बच्च्चपन के पारे में. मेरे पापा मतलो बेअसमे बिभांग में टेलिफोन एक्षिन में थी. लेकिन वो बहारी रहते थे. तो मतलो बड़ी बहना थी. उनको नहीं पढ़ा पाई. वो एक बहार रहना और उमनको साथ कियसे ले कर जा वे तो वो और गाम मेश नहीं थी तो रहने मे पड़ पाई और जब में मतलो थी ऊस्चे में हमारे वहां विद्धिले खुल गल गया था開始 किस समय खुल गया था तो मैं जित अज बद्धाले में पांच जी तक पड़ी फिर प्रडाई न सोच इसको मैं मतलो साथ में लेकर जाए और पढ़ाई करवा ओंड़ाई में अच्छी थी आप ए हाँ पढ़ाई में अच्छी थी मैं तो फर्स्टे किलास में फर्स्ट रहें मेरा ही बनाता और शौक था बाट पढ़ने का इसा रहा आपने गाउं को छोड़कर अपनी माँ को छोड़कर एक नए महाल में जाना एजस्कर पाई वहां पर जाकर मैं पहले पहली पहल गई तब मुझे अच्छ नहीं लगाता सेर की अच्छ जब मेरे पास ही नहीं भाबना था जए की मैं एक बेद्भाव कर्थी था धopard New किस्लिया, जह एक गाव की लड़किया है, लड़की हैं और इसके सदून निए बैठना चाही है प Χाव की लड़की इस लिएसून से निया थां भी उट साट लिए मेड होती थी तो फिर पापी से पापा को जाके बताती हैं और मुझे निए पंढ़ना कि पापा ना के वोग्ष में तीचर को बताया तो पिर अचुर न विए टराटा फिर दिरे दिरे जिरे तर्फ उड़ा झाजै। तो हमारे बासा में अधिलो फरकोता है, तो मुझे बोला भी नी याती थी हिंदी तब तो अप छोटी थी? हाँ तब चोटे थी तो फिर दिरेगर के वेसे में सीगे उसके बाद मुझे पढ़ना चलगा और नाइन्थ के लास में आई और मेरे पापा देट हो गए पापा के पापा की डेट हो गए तो फिर आपको वापस जाना तो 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 साल तक मने इसको छोड़ दी ती हुआ है आपस घर चली के पानी लें गया ठीक है एक दम अचानक कैसे तो उसके बाद इलाज बहुत प्रवाया लेकिन वह मतला पालमपूर एमजाबास सब्जय की लाज प्रवाइब क्रवाले किना ठीक नूए तो पर आपको वापस जाना पड़ा है वापस मुझे अजा जाना पड़ा है तो पर पड़ाrole रूख गऒए प्र वहांसे मुझे मजे बहुत भी बहुत फिर मुझे बहुत थी और लड़की थी मुझे और कैसे जाती कैसे आती तेर वाले तो में बढ़ावा दिया कि करो बढ़ो तो कहां तक पढ़ाई की आप फिर मेने वहां मतलो बाहर वी तक की बार्वी तक की आपके भायों ने पढ़ाई की हाँ बाया ने की ती एक ने बार वी की और एक ने आठ वी की वो भी बाहर जाते थे पढ़ने एक बढ़ावला पापा के साध्तरिया के पढ़ाई कि तो आप अपने घर में ग्यारांग बच्चों में आप थी लोग जो थे वो फड़े हैं पढ़ लिखे ते बाद भाद बहुंग में पढ़े में पढ़े थी तो अगे तो अपके लोगा ना सोचा कि एक मतलो पड़ी लड़की है तो इसको मतलो चुनाव में क्यों नहीं खड़ा कर दिया जाए अचा ऐसा भी सोच लिए कि आपको चुनाव में खड़ा कर दिया जाए तब कितने साल की थी तब मैं तब लग बगे 20 साल की थी बस इती चोटी सी पॉलिटिशन तो फिर उनना फिर मुझे गाव लेकर आए लेकिन मुझे क्यों कि गाव में पंचाद के बारे में मालूम नी था तो मैं कैसे मतलो गाव को किस तर है मैं काम करोंगी फिर मैंने उननोंने मुझे चुनाव के लि की मैंरे काम करवा है क्या क्या कर वाय मैं परणी मुझेशन इंपड़ाया है मैं एक लड़की मात कि बाष्भीपास तो फिर रह सर्वे किया और फिर मैं नाइंटी एट्सी टे में गया है मतलो जने लेके तो गया उससे बंद कर दिया था फिर उनको मैंने सर्वे किया और मतलों उनके बच्चे के लिष्ट बना के फिर ग्राम पंचात के प्रहस्ताव लिखवाया कि हमारे यह इसकूल खुलनी चाहिए इतने बच्चे हैं दूसरी एक इसकूल है जो दूर पढ़ती है तो वहां हमारे बारि कि मैं मैं प्रहस्ताव जिए गैपड़ एक लृठल शादर च्चेंट गई फिर जिएपूर घजाया और इस विद्दों कि बच्छे गाम में पड़े तो उसको मैंने वतो प्रहस्ताफ देख देख ब्यू का रले में और उनने जिला के लेक्टर को दिया और फिर उस विदल को मतलो एक सल लग बग वया और वो आंट की तग हो गया क्या बात है बहुत अच्छी बात है अपने माबाप की नौमी संतान प्यारी सी नवली इनसे बाची जारी रखेंगे एक ब्रेक के बाद स्त्री शक्ती स्त्री शक्ती वेलकम बैक, आप देख रहे हैं स्तिरी शक्ति, और हम बात कर रहे हैं जीवन की जिन्दा मिसाल, नवली कुमारी से, नवली, तो बच्चियों को आप दूर भेजने के, को बचाने के लिए आप उनको स्कूल खुल वाय अपने गामे, तूर मतलो कि जंगल एर्या है और माप बेजते नहीं हैं और आप जो थी वो अस्ट्रेलिया चली गई इतना दूर अपर मैं मतलो इतना पूरा नोलेज होने के बाद में फिर मैं इतना काम करवा है उसके बाद में अस्टेलिया गई वी इसे गई थी इतनी संदर्बन के पिल्कल मैं ऐसी गई थी क्यों कि एक हमार कि यहां महिला को आगे नहीं बढ़न की देते हैं वहां के लो नहीं है कि अनुछे उन ने बताया है हमारे महिला के 33 परतिर सत्त मतलो अरॉक्षस है और अने मतलो हमारे राजिस्तान में 50. मतलो वहां के लोग जा रहे थी कि मतलो आप इतना आगे बढ़़े तो हमें भी तो वापस आई जब आप तो अपने आप में क्या फर्क पायाů वापस आई तो में को मे ऐसे लगा क्योंकि वहाँ और शाफ पये मैं कितना अच्छा था यह और वाहां मैंने उनसे पुछा थी कि वहाँ बजली राद दिन चलती है हमारे यह तो घर हमें बिजली निए और वहाँ मतलु नल करनेक्शन सब मतलु लगे हुए उत पहाड़े ईलॉक तो उनके बारे मेगन झाल पुछा तो इसा थो कहने चलती on जलती है मुझे इसाल लग दिन अगर आप जाएंक भाहार का ऱयं मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरे गाव को भी मतलब बदलना चाहरी हुने तो कैसे बदला फिर अपने? बच्चों को इसकुल नी बेज रहे थे ना तो वो कहते है कि हमारा बच्चों को पढ़ा के का करना है तो उनको हमें समझाना पड़ता है फिर मैं एक उपाय सचा कि ये मतलो बच्चे इसकुल नी बेजेगे तो फिर मैंने एक मतलो हमारे गाव मेरह में रास्यं जो मैं बोला तो उनको बोला तो उनको कह दिया कि बले आपके बच्ची स्कुलने जाएंगे तो हम मतलो गहना ही देंगे तो यह मतलब यह बात पुर्ण के स्कूल वेड़ा पिर मैंने पूरी मतलब योजना के बारे में बता है जो बच्चा पड़ेगा उनको मतलब गवर्मेंट से यह सुविधा मिलेंगी क्या सोविधा उदान की जाते हैं जो बारवी में मतलब फश्डीवन आएंगा उसको मतलब इसकूटी मिलेगी लड़कियों को अच्छा और मतलब नाइन्थ किलास में जो फश्डीवन हैं उनको लैप्टोप मिलेंगे तो यह मतलब इस तरह है तो बहुत बड़े-बड़े इनाम हैं बच्छों को पढ़ाने के लिए विकलांग के लिए विकलांग के साइकल मिल जाती है और दिलवाय भी है इसलिए उनों ने मतलब विश्वास किया कि आपने जो कहा उसे निभाया फिर मेरे मतलब फुद को फिर उनको भी में अब बहार जाकर आए तो उनको सोच के लिए आते हैं कि हमने पढ़ाया या नहीं पढ़ाया कोई फरक नहीं पढ़ता अपनी जो भी तंखवाय लेकर हम चले जाए जाए लेकिन हम उनके मतलों साथ दिन में में इस्कूल में जाती रहती ती इंस्पेक्शन करती है तो उन बच्चे से पूछ तेती हैं सर लगा दिया और कितनी लड़किया आती थी उसकूल में हमारे वहां गवर्मेट विद्ध्याले में तीस तो लड़किया है और चालिस लड़किया जाए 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 लड़क करने का नहीं सोचा नहीं मैंने साथी करने का इसलिए नहीं सोचा कि मैं अपने मतल समाज के जब तक आगे नहीं बढ़ा हु तब तक मैं सादी नहीं करूँ एक लड़की का अर आपकी अमर की लड़की का इस अपना होता है कि मैं अपना घर बसा हूं और मेरा पती हो और मेरा तो आपने निए नहीं है? नहीं. तो आपने हैं नहीं? अब ही नहीं है, मेरे मेरे बिलकूल नहीं है, क्योंकि अब ही मुझे अगे बढ़ना है. आपके घरवाले, क्योंकि आपे गाहों से आती हैं, हम जहां पर जाधा तर लड़कां का विवाब बहुत जल्दी कर दिया जाता है. तो आप पर क्षेर नहीं डालरे है। हमारे वहां लड़कियों को मतलब विवा कर दिया लेकिन मैंने, मतलब उनके पीछे भी मैंने 2 विवा बालविवा रुख वाय थे. आपने गाहमें? अपने गाहमें, कि मतल्ब एक वहां मतल्ब शादियों हो रही थी और हमेESiga में ग्राम पंजाद का अंदर कांटक्स नम्र दे रखे थे मतल्ब तैसिल्कोव का तैसिल दार के हो यहां साय मतल्ब प Л TV हो आप रपोर्ट लिखा सकती है, तो मतलों को भी कोल करके कह सकता है कि यहां मतलों कम उमर में लड़की की साधी कर दिया जा है, कितना साल की बच्चिया थी दोनों? अपने बच्चियों का भविष्य जो है उसे आपने भविष्य का भी आप सोच रहे हैं? जोदार तालियान की बहुत बड़ा साक्रिफाइज होता है, बहुत बड़ा बलिदान होता है कि अपने सबनों को पीछे रखना और जो आप चाहती है उसे आगे रखना जी अमने एक मतलों इसे मतलों रहेली भी निका लिती की बालिकों के कम उमर में साधी करना कानूनी अप बच्छों का बच्पन में विवारोक रही हैं, बाल विवारोक रही हैं आप अप मार पिटाई भी रुख वारी हैं तो आप तो मुझे लगता है पूरा सोशल काम एक साथ कर रहे हैं बहुत से साथा स्ट्रॉंग लिए किस बारे में फील कर दो ज़गते हैं जैरली मैं सब कौन महिला हैं महिला है मतलो हमारे जागरुद महिला है ऐसे महिला एक्टिव है कि मतलो हम कही भी जाते है तो मतलो जैसे एक महिला को दुख होता है तो उसके लिए कारवाई करने के लिए जाते हैं तो हम सब महिला मिल कर जाते हैं तो उसका जल्दी कारवाई हो जाते हैं आ लिए इन्हों ने कम अम्र में बहुत कुछ कर रा नवली जो अपने अधिवासे समाज में वही एक ऐसी लड़की जो बार्भी पास है और उन्होंने अपनी पढ़ाई को लेके और अपने बल्बूते पे कि स्कूल खुलवाई और जहां पे 46 बच्चों का दाखिला कराया और हमें उनसे कुछ बहुत कुछ ठीखने को मिलता है कि वो हर मंजिल को पाने के लिए पीछे नहीं आटी हमेसा आगे बढ़ती रही एक आदिवासी बेल्ट में कहें तो एक रोल मोडल है नवली जो काफी और लोगों को काफी और लड़कियों को प्रेरीद करती है नवली जी इस्त्री सक्टी की मिछाल है वो बहुत संगर स्न लड़की है और हम भी उनकी तरह मना चाहेंगे हमारी टीम bālika अबली कुमारी स्प्रीशक्ति की मिशाल है और हमें इस पर बहुत गरुए एक तीम बालिका हूं जैसे की सुवेसी मतलो इसमें मतलो लड़ियों को मतलो नामकन जुडवाना अप मेंबर कैसे बन गए? आपको आपने ढूंडा इन्हें कि इन्हों ने आपको ढूंडा जिसे मैंने मतलो यह हमारे गाह में आए और हमें जानकरी दी मतलो एक एजुकेट गल्स करें मतलो एक टीम बाली का के रूप में मतलो इसकोल में आई थे तो आदेपक ने मुझे फॉन किया और बताया कि मतलो आप इसकुल में आओ और एजुकेट गल्स वाले है ये आपको कुछ केंगे तो उन्होंने मुझे बढ़ाई तो फिर में जुड़ी तो कौन एंचार्ज हैं टीम बालिका की? सफीना हुसेन मैं है जो हमारे मतलो अगे बढ़ाई के मतलो सोच है उनकी और आपके चेहरे पर ऐसी चमक आई है उनका नाम लेकर बौत खुशी महसूस करती है आप उनका नाम लेती है तो बिलकुम ने जी तो आप इतनी खुश हैं तो क्यों ना हम उनको यहां पर आमंतृत क प्रेक के बाद मिलेंगे टीम बालिका की फाउंडर सफीना हुसेन से स्ट्री शक्ति स्ट्री शक्ति हम बात कर रहे हैं नवली कुमारी से जिसने सही मायने में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को अपने जीने का उदेश्य बना लिया है पुझे गर्व हो रहा है आज सफ सफीना हुसेन का कैसी आप सफीना मैं बिल्कुल ठीक हो राथ मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ और बहुत अच्छा लग राया आपसे मिलकर मुझे यह नही पता था है कि यू आर दीजुमान बहाइंड एड़ी गाइड गर्ल्स तो जरा मुझे बताएं कि ये कैसे शुरूँ, आप कैसे इंस्पाइर में कि मैं इसे उठाऊंगी, इस पुद्दे को उठाऊंगी और इसका साथ दूँगी और इसे एक फाउंडेशन बनाऊंगी आप समझ लीजे कि जो और जितनी जेंडर वाइलन्स मैंने बड़े होते वे देखी हैं, I'm sure कि जितनी और ओरते भी हैं यहां पर उन्हें भी देखी होगी, कही ना कहीं अपनी लाइफ में जो जेंडर इनिक्वालिटी है, इन सबसे हम सब वाकिफ हैं, ऐसा कुछ निये कि ज हम जानते ना हो या जिससे हमारा परिचे ना हो, मेरा यह सफना था कि अगर हमारे जेंडर की प्रॉबलम बहुत ही बड़ी स्केल पर हैं, यानि कि हमारी करीब 60 प्रतीषद लड़कियां, 60-70 प्रतीषद राजस्थान में उनका बाल विवा हो जाता है, करीब-करीब 15 परस में स्टेटिस्टिक मेरे खाल से 46% की है, आप सोचने पूरी इंडिया में सिर्व राजस्थान की प्रॉबलम नहीं है, इंडिया अगर आप देखे हैं कि कितनी बालिकाइश स्कूल से वंचित हैं, उसमें इंडिया नंबर वन पे हैं, यही चीज हैं जो हम बड़ी काम करें तो मुझे कुछ भी नहीं देखा, मुझे दिखा जो मतलब चिल्डरन के राइट्स के लिए है या जो एजुकेशन पर हैं, लेकिन सिर्फ गर्ल्स एजुकेशन पर और जो स्केल पर यानि कि बड़े पैमाने पर काम करें ताकि बड़ा सुल्यूशन निकले वो न कि मतलब कहां से आई हैं और ये कहां 5000 स्कूल की बात करते हैं, अब बाहर से आई हैं, आइडिलिजम लेकर आई हैं, विश्य सर्कल में अटक जाएंगी यहां अटके वहां अटके फिर अपने आप अट जाएंगी और आप हैटी नहीं, तो क्या जजबा था जो आपको आग अब नवली को ही देख लीजए, मतलब मेरा काम वही था कि बस लोगों को ढूंडो, जोने एक बहुत इंट्रिस्टिंग बात बताई कि शादी नहीं करूंगी जब तक मेरे सपने पूरे नहीं होते, तो मुझे लगता है कि जहां से आती हैं वहां के लिए बहुत बड़ी बड़ी बात है, वहां बड़ा फैसला है, तो सिर्फ एक प्यारी सी महिला खड़ी हुई और बोली कि एजुकेट गर्ल्स मैं करती हूं, लेकिन गवर्मेंट सपोर्ट या बाकी फानांशल सपोर्ट आपको कैसे नहीं हैं? मैं गवर्मेंट सपोर्ट किने तो मैं सबसे पहले मैं नैशनल M.H.R.D. गई, मैंने का जी आप जेंडर गाप के बारे में आप बताइए कि आपके कौन सी अरिया से सबसे जादा पिछड़े हूए हैं, तो अने का ये 26 डिस्ट्रिक की लिस्ट है और ये सबसे जादा क्रि करते हैं, तो मैं सबसे मेरा काम बन गया, अगर कहीं काम करना है तो फिर वही राजस्थान में ही काम करना है, क्योंकि अगर आप उन नो डिस्ट्रिक्ट में भी मैंने काम कर लिया और कुछ इंपक्त आया तो ये बहुत बड़ी बात होगी, जी तो फिर उसके बाद में रा जहां पर हम काम करते हैं, तो गवर्मेंट ने आपको गाइडलाइन तो दी लेकिन कुछ फाइनाशल सपोर्ट या कुछ बैकिंग भी जहां पीछे मूड कर देख सकें और कहीं कि अगर मुझे मद चाही तो है, तो पचास को लोगे टाइम तो अगर जी आप कौन, और आप और इन सब चीजों की कॉस्ट रुने का कि ठीक हम आपको 5% का सपोर्ट देते हैं, फिर जब हमने पूरा पाली एक डिस्ट्रिक लिया तब उने 17% तक उसको बढ़ा दिया, तो इस तरह से गवर्मेंट का सपोर्ट जैसे जैसे की ट्रस्ट भरोसा उनका बढ़ता गया, उन मैं कहना चाहूंगे कि नवली तो हमारी सूपरशार है, साड़े चार हजार लोग नवली की तरह हमारे साथ टीम बालिका करूप में काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, तो बहुत बड़ी तादार है, तो इन सब को चलाने में कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा बनता ह तो जो हमारे टीम बालिका है, यह बहुत ही एक कैसे एक तो हम उनको ढूंदते हैं, क्योंकि वह भी बहुत बड़ा काम होता है, क्योंकि हम वही चाहेंगे कि जो बिलकुत सच्चे मन से जोड़ना चाहते हैं, वही हमारे साथ जोडें, और जो सच्मुच अपने गाउं का हम लोग रिकूटमेंट के एवेंट्स करते हैं, हम वाल राइटिं करते हैं, हर गाउं में कम से कम आधा दरजन पोस्टर लगाते हैं, लोगों को जागरो करते हैं, भूपु प्रचार करते हैं, गाउं गाउं जाकर, कि सबसे कहते हैं कि आपके जो बेस्ट लोग हमारी तर किरेंडर्यूर्ट से विए अठाब कर दो रहाती हैं किसम इन्दिक रहतारा हुद। यहाँ लेंगे हम कहिंभता सा ब्रेक के बाद मिलेंगे तीम इस सित्य भालिका कि सीटा देवी से स्ट्री शक्ति, स्ट्री शक्ति यह अक्ति, मैंने आकित्सु अक्ति, स्ट्री शक्ति, टाुक सिक ट्री शक्ति अर्च में और। टान। उबेड़ुरां नहीं प्राइड जूड़ाया ।ंप रणान। उफ्रता ऋंधाक मतल। गड़ाया रुपना खदे अजया हृँ है। वही जए से स्ट्रू एक वाग त मेरे खाथिजी निवाढ़ साँख इओंग तो तरह समाज से बाइसका कर दिया तब मेरे भार करते हैं तो रometर को प्रेसा नहीं आथे जैसे कोई मोठ में आई गानी उन्का पानी पन वाना के बाद में लार बाहर जाते तो लुवारसे, टाओन नहीं देते थे, और पानी परना जाते है, पानी बना जाते है, तो आपने रगते है झाहरे है। लेकिन लास्त में आगिर तो भी गुट्टनेट्टी का ही दी, पंचो के सामने है। समाज से महर को अंदर लेलिया पैसे बढ़ने के बाद में, आज मेरे उपर पांच लाग का करज है, अब मेरे ब्याज भरूं, बच्छों का जीवन इंडिवा करूं, या बच्छों को आगे पढ़ाई करूं। संस्ता के बारा मुझे पता चला है के जीवन गंस कुछ संस्ता है, तो वहाँ पर जाके मैं संस्ता में जुड़ी, संस्ता के जुड़ने के बाद में मुझे बट कुछ बदलावाया, कि बच्छों कैसे पढ़ाना, कैसे नी पढ़ाना, उनी समाज में कैसे कूरितिया, उनको क करना यह वहां से मुझे सब यह मिला मेरी तैसी और कई सीता है वो बीचारी बहुत दुख्या हो रही है हमारे समय के अंदर एसे रिवेस्ट है कि मेरे साथ जो हुआ इसी और के साथ ऐसा ऐसा ना करें तालिया हो जाए सीता देवी और टीम बालिका के लिए इसी स्पीना आप तो बहुत गर्भ महसूस करती होंगी अपनी टीम को लेकर जी बिलकुर बहुत ही ज्यादा आप समझ नी सकनी कितना गर्भ नई वो दिख रहा है आपकी चेहरे पे गलो है जो लग रहा है कि जो आपने सपना देखा उसे काफी हद तक आपूरा कर चुकी है मैं आपको एक कहानी बताऊंगी इसी पर कि आप पहले मुझ से पूछ रही थी ना पैसे के बारे में फंडिंग या सपोर्ट के बारे मैं आप यह नहीं मानें कि मैं दो या तीन साल हो गए थे हमें काम शुरू की हुए और मेरे पास पैसे नहीं थे बिलकुल पैसे नहीं मेरी तीम पांच मही ने बिला सार्दी के काम किया है बड़ आपके विश्वास तर और लेकिन छोड़के एक आदमी नहीं गया तो इसलिए मैं सच्छ मुझ में बहुत ज्यादा गरफ है अमारी तीम पर बहुत यह तो तालियूट थीम है वक्त है आपको सातारा की उन लड एक भर ला जाना मौहनी मौन के ऊटे है और मेरे इसकुल दो किलोमेटर दूर है वुझे हमेशा सुखल जाने में देरो थी थी तो उसकी वज़से मुझे पढ़ाई करने अमेlly time ने मिलता था बाध में मानदेश बैंक ने मुझे साइकल दी अब मैं सुछ एब ताइम पर कर दोस्तों के साथ खेलने के लिए भी जा सकती हूँ मैं सलाम करती हूँ इन स्त्री शक्तियों को और इनके पढ़ने के जुनून को और धन्यवाद करना चाहूँगी मान देशी बैंक का जिन्हों ने इन सब का साथ दिया कुछ ऐसी सूपरस्टार की कोई ऐसी कहानी जो आपको बहुत इंपक्ट कर गई हो हमारी टीम मेंबर के बारे में बताना चाहूँगी उनका भी बालववा हो गया था जी और वह बच्ची मतलब आठवी पास होगी और अपने इन लॉस की घर चली गए और वहां पर उस पर बहुत अच्याचार हुआ बहुत ही ज्यादा लेकिन उसकी खुशक्रिसमत कि जब उसके फैमिली को बता चला तो उसके फाद और उसे वापस ले आए जो बहुत कम होता है बहुत कम होता है आप समझ दीजे और वो लड़की वापस आ गई और फिर उसने पढ़ा इवगर अपनी शुरू की और अभी वो हमारी हेल्प ट तक देखना चाहती है आप हमारा लक्ष अभी जो हमारा सपना है वो यह है कि हम करीब-करीब 15 जेंडर गैब डिस्टिक में पहुंच जाएं दो हजार अटारा तक यानि कि 30,000 स्कूल और करीब-करीब 15,000 टीम बालिका हमारे साथ हो अभी 4,000 है अभी 4,000 है अभी 4,000 है मतलब जितना बड़ा हो उतनी जल्दी शायद पूरा भी हो जाता क्योंकि आप बहुत लड़कियों की ब्लेसिंग्स भी लेती होंगी शुब कामनाय लेती होंगी और ऐसी रहा जो दिखाई है ऐसा जुनून मैंने बहुत कम लड़कियों में देखा है अमस से आपके आने स समाज बदल जाए और एं मतलब सिक्सा से जूड़े तो मतलब पूरा मतलब यह समझते हमारे हमें मतलब तंका ही मिल गगई तो मतलब इतना हम नहीं सौचते हैं और हम और लड़कियों को जोडने का काम गरते हैं टीम बालिका के ते हिट पी कितने साल से आप इनके साथ है दो साल से आपको इनका नारा मालम है नहीं बताईए इनका नारा है जो टीम बालिका ने खुद बनाए कि मेरा गाओं मेरी समस्या और मैं समाधान भै यह नारे के लिए टालियां बहुत कम लोग हमरे समाधान ढूटते हैं हम जacement समय रहते हैं वहां पर सब समस्याइँ लिखते हैं उन पर फोकस जादा होता है समाधान पर हम लोग फोकस नहीं करते और यह कहना के समाधान भी मैं ही करोंगी वह बहुत काभल तारीफ़ात अपने नारा आप खुद से क्यों नहीं लगा के सनाती हमें? बेटी जिन्दाबाद बेटी जन्दाबाद? बेटी तो हमेशा जन्दाबाद किछ कहना चाहें किमसे? बिलकुल हमें इनों ने हमें मतलो लड़कें को मतलो जीने का सारा दे दिया एक परकार का मेरा भी यही सपना था कि मतलो लड़कें को आगे पढ़ाने का और हमें भी मतलो यही सपना मिलगे आगे इनों ने जी इतना लंबा चौड़ा सपना बनाया है जो कि बहुत खुबसूरत है सपने तो कुबसूरत ही होने चाहिए तो आपको लगता है आप उसे हासल कर लेंगे बिलकल में तीस हजार स्कूल बिलकल इनका सपना हम पूरा करेंगे आप सुफीना इन से कुछ कहना चाहिए मैं तो बस यही चाहूंगी कि नवली बहुत खुश रहें लाइफ में बहुत आगे जाएं इसके अंदर जो शक्ती है आप और मैं समझ भी नहीं सकते हैं नवली को दर्वाजा खोल की भी नहीं एक छोटा सा क्रैक भी खुला मिलेगा न तो यह तीर की तरह निकल गए जाएगी और बस मेरा यही है कि इसको आगे बढ़ने की opportunities मिलती रहें जितनी पूरी जिंदगी नवली क्योंकि यह जहां पहुंचेगी आप और मैं इस समय सोच भी नहीं सकते कि कितना आगे जाएगी नवली हम चाहेंगे हमारी शुब जचाहें कि नवली बहुत आगे पहुंचे और अपने साथ बहुत लाखों करोड़ों अपनी जैसी लड़कियों का हाथ थाम कर चले और उन्हें भी रस्ता दिखाएं इसी के साथ हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बाद दुबारा मिलते हैं सफीना जी पे हमें ही नहीं पूरे देश को गर्भ होना चाहिए मैं अपील करना चाहती हूँ अपने सभी दर्शकों से कि आगे आएं और एजुकेट गर्ल्स को जो सपोर्ट दे सकते हैं जरूर दीजे सफीना आप कुछ कहना चाहेंगी इसके लिए मैं यह कहना चाहूँगी कि हमारे असी हजार लड़कियों को ढूंडा है जो स्कूल से वंचत थी और उन्हें स्कूल से जोड़ा है बहुत बढ़ी मात्रा है यह असी हजार लड़कियां बहुत बढ़ी बात्रा जी एक तो आपका मुस्कुराता हुआ चेहरा उपर से यह जजबा उपर से आपकी सूपस्टार यह बेठी है आप से बातिं करके बहुत मजा रहा है इस बातों के सेशन को में कंटिन्यू करेंगे एक ब्रेक के बाद अब वक्त है एक ब्रेक आप ब्रेक में चाने से पहले हम आपको छोड़े जा रहे हैं टीम बालिका के कुछ जल्कियों के साथ पड़वाने इजी रो हेलो आयो आज चलो बेना पड़वाने हो जी कावरी इश कुला में जानों सिता गीतारों पस्तों लगानों परवेश्दिल अन्वाने आज चालो बेना पड़वाने हर एक छोरी रो करियर बनानों खेल खेल में बनाने पढ़ानों खेल खेल में बनाने पढ़ानों वाने दिलानों अधिकार री चालो बेना पड़वाने हाँ शिक्षारो है अधिकार चालो बेना पड़वाने एजी रो हेलो आयो आज चालो बेना पड़वाने एजी रो हेलो आयो आज चालो बेना पड़वाने एजुकेटिकल्स रो ओ है कैणों सब बेहनोंने आप पड़ाजों आ है मारो अधिकार चालो बेना पड़वाने अब वक्त है हमारे आज के सवाल का हमार आज का सवाल है नवली किस संस्था से जुड़ी हुई है और हमारे विजेता को मिलेगा तत्व नाच्रल बॉड़ी केर की ओर से एक गिफ्ट हैंपर हमारे पिछले एपिसोड में पूछे गए सवाल का सही जवाब है देवदासी कुशावा की संस्था का नाम मास है और हमारे विजेता है विने मंडल कांदिबिली मुंबई से शुक्रिया सफीना जी नवली आपके लिए एक वीडियो है खास वो देखते हैं मुन्ना भाई और थ्री इडियर्स जैसे मशूर फिल्मों में संगीत का जादू विखेरने वाले शांतनू मुईत्रा ने जब हमारी स्त्रीशक्ती नवली कुमारी की बाते सुनी तो शांतनू का कहना था सारे शुरताओं को मेरा प्रणाम हम आज यहां पर आये हैं बिकॉस कहीं पर एक जो औरत है जी हम इतने सालों से हमारे साथ हैं पर कई बार हम भूल जाते हैं कि वो कितना एहम हिस्सा है हमारे जिन्दगी का आज हम सेलिबरेट कर रहे हैं ऐसे एक औरत को जिनका नाम है नवली कुमारी यह नाम मेरे लिए बहुत लवली है सिर्फ नवली नहीं है क्योंकि मुझे लगता है कि इनकी कहानी में एक प्रेना है बहुत साल पहले मैंने एक अलबम किया था मुजिक अलबम उसका नाम था मनके मंजीरे यह औरतों के लिए ही किया था यह इसलिए बनाया गया था लिखा था इसको प्रसुन जोशी ने और आज जब मुझे आमनतित किया गया है नवली के लिए कुछ बोलने के लिए सड़ली मेरे दिमाग में ये चार पंक्ति आ रहे है जहां पे औरत को एक झील के साथ कंपेर किया गया है मैं झील हूँ उकता गई हूँ अब चाहती हूँ बहना बोरा गई हूँ जो भी यहां आता है खामोशियां लाता है सुल्जे हुए लोगों से तंग आ गई हूँ मैं झील हूँ उकता गई हूँ अब चाहती हूँ बहना बोरा गई हूँ यह बखुबी गाया था शुबामोशियां जी ने और उसमें दो पंक्तियां कमाल है जो बहुत बहुत एहम है इस प्रोग्राम के लिए वो है पानी का एक सच है वो सच है बहते जाना रस्ते ने छोड़कर रस्ते ने बनाना चाहने ही था मैं रोकी गई हूँ मैं जील हूँ उकता गई हूँ अब चाहती हूँ वहना बारा गई हूँ नवली कुमारी ने जील बनना नहीं उचित समझा उसने एक पूरा एक सिस्टम से जूजा आदिवासी होकर पड़ाय लिखाई करना बहुत ही मुश्किल है मुझे पता है क्योंकि मैंने ऐसे इलाकों में काम किया है और वो वहां से निकली है ट्वेल्थ पास किया है आप ज आप और हम ने लिए हम समझ भी निसकते उसके लिए कितना कठिन होगा यह रास्ता मैं बिलकुल सर टेकता हूँ उनके सामने और कहता हूँ कि आप ने जो किया है वो कमाल किया है आपने आप मालक दक्षक है बाकी अड़तों के लिए और स्पेशली शेहर में जो लड़किय है सर को ऊपर रख के चलना यह सिर्फ पुरुष का नहीं एक नारी का भी अधिकार है नवली कुमारी का जो जो जर्नी है जो उनका यह पूरा एक यात्रा है उसमें यही कह सकता हूँ कि इस तरी शक्ति को प्रड़ाओं इतनी कम उमर में इन्होंने जो संजीदापन दिखा ही है यह बड़े-बड़े लोह के बात मिंहीं होती कि क्या करना है कितना करना है कब करना है कैसे करना है? यह जो clarity है और ऐसे र्थ ऑफ एक वाथाव्रेंट्स है जो बिल्कुल मेल-dominate is जो कह सकते महां से निकलके यह independence यह तो बस 3 शक्ति कर सकता है जी जी, तो देखा आपने, कैसे एच छोटी सी लड़की इतने बड़े काम को अंजाम देने में लगी हुई है, क्या हम भी इसका हिस्सा बन सकते हैं, क्या हम भी किसी एक लड़की को शिक्षित कर सकते हैं, सोचेगा, क्योंकि अगर ऐसा हुआ, तो फिर एक और नवली को इतना स कुष्छ रही सब्सक्राइब